हेलो फ्रेंड्स, कैसे आप सब? एक बार फिर से स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Shikhar study point पर। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम देखने वाले हैं 20 प्रश्न जो कि परीक्षा वाणी की बुक से और जो इतिहास की बुक है वहाँ से क्वेश्चन लिए गए हैं, जो आपके आगामी सभी एग्जाम के लिए महत्वपूर्ण होंगे, जैसे कि उत्तराखंड पुलिस, VDO, VPDO, पटवारी, कनिष्ठ सहायक या फिर और भी जो कोई एग्जाम आए हुए हैं जिनमें कि उत्तराखंड पूछी जाती है, चाहे प्रवक्ता का एग्जाम क्यों ना हो। तो दोस्तों आप इस वीडियो को अंत तक देख सकते हैं। तो दोस्तों सभी क्वेश्चन ज़्यादातर परीक्षा वाणी से हैं, मैंने आपको बता दिया है, क्योंकि परीक्षा वाणी दोस्तों इसलिए ज़रूरी हो जाती है क्योंकि ज़्यादातर क्वेश्चन यहीं से पूछे जाते हैं, कई बेसिक बेसिक भी पूछे जाते हैं और वहीं से कुछ डीप डीप भी कुछ इस तरह से आयोग पूछता है, तो इसलिए परीक्षा वाणी पढ़ना बहुत ज़रूरी हो जाता है। तो इंपॉर्टेंट प्रश्न है दोस्तों, और वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। दस क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर रहेंगे और दस क्वेश्चन मौखिक रूप से। आज जो दोस्तों आपके लिए मौखिक रूप से प्रश्न रहने वाले हैं, आप कहेंगे इतने आसान प्रश्न वो अंत में रहेंगे, और वो प्रश्न किस एग्जाम में पूछे गए, नायब तहसीलदार के एग्जाम में पूछे गए जो दो हज़ार सोलह में हुआ था। आप बिल्कुल कर ले जाएंगे, आप जरूर उसके लिए तैयार रहिए, वीडियो को अंत तक जरूर देखिए। तो शुरू करते हैं आज के इंपॉर्टेंट प्रश्न। तो दोस्तों ये है आज का आपके लिए पहला प्रश्न, चार सौ छिहत्तर से हम शुरू करेंगे। अभी तक इतने क्वेश्चन मैं आपको दे चुका हूँ और डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा। बाकी आप और ज़्यादा देखना चाहते हैं तो प्ले लिस्ट में बहुत सारी वीडियो बनी हुई है, आप वहाँ से देख सकते हैं। तो पहला प्रश्न है दोस्तों कि उत्तराखंड राज्य गीत की गायन अवधि है। आपको बताना है जो हमारा उत्तराखंड राज्य गीत है उसकी गायन अवधि कितनी है, सात मिनट, तीन सौ सेकेंड, नौ मिनट या फिर आठ मिनट। तो जिन लोगों ने तीन सौ सेकेंड किया है ऑप्शन नंबर बी, आप बिल्कुल गलत हैं। तीन सौ सेकेंड अगर आप निकालेंगे तो ये भी आपका पाँच मिनट हो जाता है, तो ये बिल्कुल गलत है, क्योंकि ऑप्शन दोस्तों इस तरह से थे कि आपको आयोग भी इस तरह से ही दे, देगा आपके लिए, तो आप उसमें कंफ्यूज हो जाएंगे। तो ये नहीं होगा, सात मिनट भी नहीं होगा। तो इसका सही उत्तर है उत्तराखंड राज्य गीत की जो गायन अवधि है वो है नौ मिनट। तो नौ मिनट आपका ऑप्शन नंबर सी में है, तो ऑप्शन नंबर सी आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। अब दोस्तों उत्तराखंड राज्य गीत सबसे पहले की है क्या, जो हमारा राज्य गीत है यह है दोस्तों, आपने सुना होगा या पढ़ा होगा, अगर नहीं सुना तो आप सुन लीजिए। उत्तराखंड देवभूमि मातृभूमि सत सत वंदन अभिनंदन। तो ये हमारा उत्तराखंड राज्य गीत है, जिसे कि 6 फरवरी 2016 को, कब? 6 फरवरी 2016 को घोषित किया गया। या एग्जाम में आएगा कि राज्य गीत कब घोषित किया गया, तो 2016 में आपको बताना है। जैसे एग्जाम में आता है कि राज्य खेल कब घोषित किया गया, राज्य बांध यंत्र कब घोषित किया गया, तो इस तरह से एग्जाम में पूछे जाते हैं। कई बार राज्य खेल फुटबॉल कब घोषित किया गया, कई बार एग्जाम में पूछा गया है, ये आपको भली बात ही पता है। दो हज़ार ग्यारह में घोषित किया गया था, बहुतों को नहीं पता है तो उनके लिए बताना जरूरी था, बाकी आपको पता है। तो 6 फरवरी 2016 को घोषित किया गया था उत्तराखंड राज्य गीत। अगर एग्जाम में आएगा कि लेखक इसके कौन है जिन्होंने लिखा है, तो दोस्तों यह है हेमंत बिष्ट। हेमंत बिष्ट जिनका पेशा है वो एक शिक्षक, शिक्षक है, तो हेमंत बिष्ट के द्वारा ये, उनके द्वारा ये लिखा गया है, जो कि एक शिक्षक है।
इसमें आवाज़ किसने दी है? अगर माना एग्जाम में आ जाता है कि उत्तराखंड राज्य गीत में आवाज़ किसने दी है, तो अब आपको बताना दोस्तों नरेंद्र सिंह नेगी। अगर दोनों का नाम होगा तो नरेंद्र सिंह नेगी और अनुराधा निराला, इनके द्वारा इसमें आवाज़ दी गई है। ये आपको बिल्कुल याद रखना है। तो आपने इतना कुछ जान लिया, अगर यहाँ से कुछ और प्रश्न आता है तो आप सभी लोग सभी प्रश्न इसमें से कर ले जाएंगे। तो बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन दोस्तों इंपॉर्टेंट है, आप इससे भी कर सकते हैं, थोड़ा आप सोचेंगे तो ज़रूर आप इसका सही उत्तर पर पहुंच जाएंगे। निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? ये सभी सभी देहरादून के बारे में, ऐसे दोस्तों लगभग लगभग सभी जिलों के बारे में मैं इस तरह से आपके लिए प्रश्न लाते रहूँगा, ताकि आपका ज़्यादा से ज़्यादा इसी में आपके चार प्रश्न तो ये बन जाएंगे और बाकी और कुछ आप बहुत कुछ सीख जाएंगे। तो शिखर फॉल देहरादून के राजपुर में है, ऑप्शन ए है। अगला है कि महिला साक्षरता की दृष्टि से देहरादून का प्रथम स्थान है। चकराता सीट अनुसूचित जाति के लिए आरक्षित है। अगला है कि देहरादून को वन नगर भी कहा जाता है। तो आपको बताना है कि इनमें से कौन सा एक सही नहीं है। तो पहले ऑप्शन की बात करते हैं कि शिखर फॉल देहरादून के राजपुर में है, तो दोस्तों बिल्कुल सही है। बहुत लोगों ने इसका नाम नहीं सुना होगा, तो अगर नहीं सुना तो आज आपने सुन लिया, कोई दिक्कत नहीं है। तो शिखर फॉल देहरादून के राजपुर में, ये राजपुर वही है दोस्तों जहाँ की सबसे ज़्यादा जैसे वर्षा होती है। जैसे बात करें, जैसे परीक्षावाणी बुक में दिया हुआ कि जैसे नरेंद्र नगर है जो, वहाँ 318 होती है, पर राजपुर में तीन तीन सौ अठारह दशमलव पाँच दिया हुआ है। तो अगर ऑप्शन में रहता है कि सबसे ज़्यादा वर्षा कहाँ होती है तो ऑप्शन के हिसाब से आपको करना है। तो शिखर फॉल देहरादून के राजपुर में बिल्कुल सही है। अगला है महिला साक्षरता की दृष्टि से देहरादून का प्रथम स्थान है, ये भी बिल्कुल सही है। वैसे कुल साक्षरता की बात करें तो सबसे ज़्यादा भी देहरादून का ही है, ये आपको बिल्कुल याद रखना है। अगला है option number C, Chakrata seat अनुसूचित जाति के लिए आरक्षित है, तो ये हमारा बिल्कुल गलत हो जाएगा। अनुसूचित जाति नहीं, ये होगा अनुसूचित जनजाति, यानी कि एसटी के लिए देहरादून की जो चकराता सीट है उसके लिए अनुसूचित जनजाति के लिए आरक्षित है। तो यहाँ पर अनुसूचित जाति था तो इसलिए हमारा ऑप्शन नंबर गलत हो जाएगा। बाकी ऑप्शन नंबर डी है कि देहरादून को वन नगर कहा जाता है, सैनिक नगर कहा जाता है, तो ये आपको बिल्कुल याद रखना है। तो ऑप्शन नंबर डी भी हमारा सही हो जाएगा। तो इसमें आपका कौन सा सही होगा कि चकराता सीट अनुसूचित जनजाति के लिए आरक्षित है, तो यहाँ पर अनुसूचित जाति था तो इसलिए हमारा ये गलत हो जाएगा। तो बढ़ते हैं दोस्तों अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन भी इंपॉर्टेंट है कि टाउन एरिया कमेटी कब गठित की गई। तो आपको बताना है कि टाउन एरिया कमेटी कब गठित की गई, अठारह सौ पिचासी में, 1906 में, 1918 में या फिर 1880 में। तो सबसे पहले 1880 की बात करते हैं दोस्तों, ये सब उत्तर है नहीं। तो 1880 से एक जो आपको याद रखना है, जो एग्जाम में कई बार पूछा गया है, 18 सितंबर 1880।
ये वो है दोस्तों जबकि नैनीताल में भयंकर भूस्खलन आया था। और सीधे सीधे आप कहेंगे कि डेट आयोग नहीं पूछता है, तो 18 सितंबर इतनी पुरानी डेट भी पूछ ली जाती तो 18 सितंबर 1880 को नैनीताल में भूस्खलन आया था। लगभग लगभग ये तीन चार बार एग्जाम में ये पूछा जा चुका है, तो ये 1880 से ये आपको बिल्कुल याद रखना है। अगला है कि ऑप्शन नंबर सी 1918। तो 1918 में दोस्तों नैनीताल में सेवाराम सभा की स्थापना हुई थी नैनीताल में। और बाकी जो ऑप्शन नंबर बी बी है 1906, क्योंकि ये जितने भी टाउन एरिया है ये सभी नैनीताल जनपद से संबंधित हैं, तो इसलिए और फैक्ट भी मैं आपको बता रहा हूँ। 1906 में दोस्तों कुमाऊं भाबर खेतिहर न्यास निधि का गठन किया गया गया था। कुमाऊं भाबर खेतिहर न्यास निधि का गठन किया गया था 1906 में, ये आपको बिल्कुल याद रखना है। बाकी 1880 में मैंने आपको बताया कि नैनीताल में भयंकर भूस्खलन आया था 18 सितंबर 1880 को। 1918 में बताया था कि आपको नैनीताल में सेवाराम सभा की स्थापना हुई थी। बाकी 1906 में कुमाऊं भाबर खेतिहर न्यास निधि की स्थापना हुई थी, इसका गठन हुआ था तो 1906 में। तो टाउन एरिया कमेटी का गठन किया गया था कब? अठारह सौ पिचासी में। अठारह सौ पिचासी में, ये आपको बिल्कुल याद रखना है। बाकी अठारह सौ पिचासी का नाम सुनते ही आपके मन में कांग्रेस की स्थापना भी आगे होगी, तो अच्छी बात है अगर आप इस तरह से चीज़ों को लिंक करते हैं तो अठारह सौ पिचासी, अट्ठाईस दिसंबर अठारह सौ पिचासी को कांग्रेस की स्थापना भी हुई थी। बाकी और जो भी घटना है वो आपके मन में वो आपको याद होनी चाहिए। तो इसका सही उत्तर होगा कि टाउन एरिया कमेटी कब गठित की गई, तो अठारह सौ पिचासी में। दोस्तों अगर आपको ये हमारा प्रयास पसंद आता है तो आप वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन भी जरूर प्रेस करना है ताकि आने वाली नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले आए। अगर फिर जाते जाते आप वीडियो को ज़रूर भी शेयर करें। तो अगला प्रश्न है, इंपॉर्टेंट प्रश्न है, कोली ढेक झील किस जनपद में निर्मित की जा रही है? दोस्तों बहुत से लोगों ने इसका नाम सुना हो ना सुना हो, अगर नहीं सुना तो आज सुन लीजिए। कोली ढेक झील किस जनपद में निर्मित की जा रही है? देहरादून, चंपावत, उधम सिंह नगर या फिर रुद्रप्रयाग। तो बहुत से लोग देहरादून और उधम सिंह नगर में से कंफ्यूज हो रहे होंगे, पर आप इनमें से सोच रहे थे तो आप बिल्कुल गलत हैं। ये दोनों उत्तर नहीं है, ना ही देहरादून है ना ही उधम सिंह नगर है, रुद्रप्रयाग भी नहीं है। तो इसका सही उत्तर है कोली ढेक झील ये जो है चंपावत में निर्मित की जा रही है, चंपावत में बनाने की इसकी घोषणा हुई है, तो ये आपको बिल्कुल याद रखना है। बाकी चंपावत से दोस्तों जो तो दो ताल हैं वो काफ़ी ताल, वैसे दो तीन ताल हैं उधर जो कि ज़्यादा एग्जाम में अक्सर पूछे गए हैं। श्यामला ताल ये कई बार पूछा गया है, श्यामला ताल। बाकी देवीधुरा मेला कई बार बना है एग्जाम में, बाकी बाणासुर किला से भी पूछा गया और भी बने हैं चंपावत से भी प्रश्न। बाकी चंदवंश से तो स्टार्टिंग चंपावत से होती है। श्यामला ताल चंपावत है और इसके अलावा झिलमिल ताल आप याद रखेंगे क्योंकि ये अक्सर एग्जाम में कई बार पूछे गए हैं। श्यामला ताल और झिलमिल ताल ये तो आयोग पूछता ही पूछता है, तो एक नंबर के लिए आपका ये पक्का हो गया श्यामला ताल और झिलमिल ताल। इसके अलावा जो स्वामी ताल है वो भी उधर ही है और सूखा ताल भी वही है।
बाकी रुद्रप्रयाग में गिरी, मैं रुद्रप्रयाग कर रहा हूँ, रुद्रप्रयाग में वासुकी ताल है, वासुकी ताल और टिहरी दोनों में है। और रुद्रप्रयाग, रुद्रप्रयाग का हो गया। उधम सिंह नगर में गिरी ताल है, द्रोण ताल है। बाकी देहरादून में कांसरो ताल है, ये आपको बिल्कुल याद रखना है। और राम ताल भी वही है और चंद्रबाड़ी ताल भी देहरादून में ही है। तो बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, क्षेत्रफल की दृष्टि से उत्तराखंड का सबसे छोटा जिला है बागेश्वर, हरिद्वार, उधम सिंह नगर या फिर रुद्रप्रयाग। अब आपने पढ़ा होगा कि क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे छोटा जिला चंपावत है, पर वो ऑप्शन में है ही नहीं। तो बहुत से लोगों का तो जिन्होंने यही पढ़ा था तो उनका तो एक नंबर गया एग्जाम में। अब दोस्तों इस तरह से हुआ था कि जैसे हमारी जो सीमा लगती है बांग्लादेश के साथ चार हज़ार छियानबे लगती है, बांग्ला बांग्लादेश के साथ, उसके बाद चीन के साथ चौंतीस अट्ठासी, और इसके बाद जैसे नीचे से जो ऑप्शन जैसे अफगानिस्तान के साथ सबसे कम लगती है। तो इस तरह से एग्जाम में बना था कि प्रश्न कि किसके साथ सबसे ज़्यादा, किसके साथ सबसे कम सीमा लगती है, तो सबसे कम जैसे अफगानिस्तान के साथ लगती है, तो ऑप्शन में था ही नहीं। तो इसी तरह से ये भी आपके लिए ऑप्शन है। तो इस तरह से एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं कि मतलब जो सेकंड लास्ट होता है, इस तरह से क्वेश्चन एग्जाम में बन जाते हैं। तो क्षेत्रफल की दृष्टि से उत्तराखंड का सबसे छोटा जिला है, तो इसका सही उत्तर हो जाएगा, इनमें से बात करें तो दोस्तों इनमें से हो जाएगा। सबसे पहले अगर आपने याद किया होगा चंपावत, तो चंपावत का होता है, चंपावत का क्षेत्रफल है सत्रह सौ छियासठ, तो चंपावत का है सत्रह सौ छियासठ। उसके बाद आपका नंबर आता है किसका, उधम सिंह नगर का। तो इसमें से उधम सिंह नगर हो जाएगा। जिन लोगों ने बागेश्वर सोचा था वो बिल्कुल गलत है। उधम सिंह नगर का क्षेत्र, सॉरी उधम सिंह नगर कर रहा हूँ, रुद्रप्रयाग का क्षेत्रफल है, रुद्रप्रयाग हो जाएगा इसका सही उत्तर। रुद्रप्रयाग का क्षेत्रफल हो जाएगा उन्नीस सौ चौरासी, उन्नीस सौ चौरासी। उसके बाद आ, आता है बागेश्वर, बागेश्वर का क्षेत्रफल है कितना, बाईस छियालीस। तो ये आपको बिल्कुल याद रखना है। अगर क्रम में आएगी सबसे पहले जैसे छोटे से, सबसे पहले चंपावत, सबसे पहले चंपावत, चंपावत के बाद रुद्रप्रयाग, रुद्रप्रयाग के बाद बागेश्वर, तो इस तरह से आपको याद रखना है। बाकी हरिद्वार का तेईस साठ है, उसके बाद हरिद्वार, इस तरह से आपको याद रखना है। तो बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। दोस्तों आपको कमेंट बॉक्स में बताना है कि उत्तराखंड का सबसे बड़ा जिला कौन सा है, उत्तराखंड का सबसे बड़ा जिला कौन सा है, तो ये आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। तो बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। बाकी दोस्तों नायब तहसीलदार के क्वेश्चन आपके लिए दस इंपॉर्टेंट है जो कि एग्जाम में पूछे गए, और दस में से आप कई लोग दस सही कर लेंगे और कई लोग सात आठ, तो तब भी आप सभी लोग लगभग लगभग कर लेंगे। तो इसके लिए आप वीडियो को अंत तक जरूर देखिए। अगला प्रश्न है कि उत्तराखंड उच्च न्यायालय के दूसरे न्यायाधीश कौन थे, तो ये आपको बताना है। तो जैसे आपके सामने इससे अगला वाला प्रश्न था कि दूसरी सबसे यानी क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे छोटा जनपद कौन सा है दूसरा, इस तरह से एग्जाम में पूछा गया था। तो ये है कि उत्तराखंड उच्च न्यायालय के दूसरे न्यायाधीश कौन रहे, अशोक अभ्यंकर देसाई, आपने पढ़ा होगा ए ए देसाई, तो वही है। एच एस कपाड़िया या फिर जगदीश सिंह खेहर या फिर ऑप्शन नंबर डी है कि इनमें से कोई नहीं। तो उत्तराखंड उच्च न्यायालय के दूसरे न्यायाधीश आपका सही उत्तर हो जाएगा। जो पहले न्यायाधीश हैं वो तो हैं अशोक अभ्यंकर देसाई। तो जैसे कि उत्तराखंड के आपको सभी याद रखना है, पहले और जो वर्तमान में है और दूसरे या फिर तीसरे तक आपको याद रखना है।
क्योंकि एग्जाम में यहाँ से प्रश्न अक्सर पूछा जाता है, पहले, दूसरे, तीसरे और जो अभी वर्तमान में है ये। जैसे कि आठवें राज्यपाल कौन, नहीं आठवें राज्यपाल तो भी आठ कहाँ हुए, आठवें मुख्यमंत्री कौन थे, इस तरह से एग्जाम में पूछा गया था, तो आपको याद रखने होंगे। तो उत्तराखंड के पहले जो उच्च न्यायालय जो के मुख्य न्यायाधीश हो जाएंगे वो हो जाएंगे ए ए देसाई, यानी कि अब अशोक अभयंकर देसाई। तो दूसरे न्यायाधीश हो जाएंगे option number B H S H Kapadia, H S H Kapadia. तो ऑप्शन नंबर बी में है, तो ये आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर सी है कि जगदीश सिंह खेहर। अब जगदीश सिंह खेहर की बात करें तो ये हमारे सातवें मुख्य न्यायाधीश रहे हैं और ये भारत के भी न्यायाधीश बने थे और भारत के एक, मतलब कि इकतालीसवें या चौवालीसवें नंबर के न्यायाधीश बने थे, ये आपको बिल्कुल याद रखना है। कुल मिला के याद रखिए कि भारत के भी ये उत्तराखंड के उच्च न्यायालय के न्यायाधीश न्यायाधीश भी रहे और इसके अलावा ये भारत के न्यायाधीश भी रहे हैं, ये आपको बिल्कुल याद रखना है। बाकी जो ऑप्शन ए है अशोक अभयंकर देसाई, इनके बारे में मैंने आपको बताया कि ये पहले न्यायाधीश रहे। और वर्तमान में कौन है तो ये भी मैं आपको बता देता हूँ, वर्तमान में है राघवेंद्र सिंह चौहान। राघवेंद्र सिंह चौहान ये हमारे वर्तमान में है। उत्तराखंड का जो उच्च न्यायालय है दोस्तों, अगर देश का कि कौन से क्रम में जो उच्च न्यायालय स्थापित किया गया, जैसे कि अभी वर्तमान में पच्चीस है, तो हमारा जो बना था वो बीसवां था, ये आपको बिल्कुल याद रखना है। नौ नवंबर दो हज़ार को इसकी स्थापना भी हुई थी, तो ये आपको बिल्कुल याद रखना है। तो बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, किस इंपॉर्टेंट प्रश्न है, वीडियो अभी तक लगभग लगभग पंद्रह मिनट की होने वाली है, तो आप लोग बने रहिए अंत तक। किस बैंक ने बाबा केदारनाथ धाम में पहला एटीएम स्थापित किया? तो आपको बताना है कि केदारनाथ मंदिर में किस बैंक ने अपना पहला एटीएम स्थापित किया था, एग्जाम में पूछा जा सकता है। पहला ऑप्शन है कि भारतीय स्टेट बैंक या HDFC bank, Punjab national bank या फिर उत्तरांचल ग्रामीण बैंक। तो इसका सही उत्तर है एचडीएफसी बैंक। कई लोगों ने भारतीय स्टेट बैंक किया होगा, कई ने किया होगा ऑप्शन नंबर डी। तो इसका सही उत्तर होगा केदारनाथ धाम में पहला एटीएम किस बैंक ने किया था, तो एचडीएफसी बैंक ने किया था। ये आपको बिल्कुल याद रखना है, एग्जाम में पूछे जाने की पूरी संभावना है। तो बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। ये क्वेश्चन भी एग्जाम में पूछा गया था, पुरुषोत्तम पंत किस चंद शासक का सेनापति था? पुरुषोत्तम पंत किस चंद शासक का सेनापति था? भारती चंद, रुद्रचंद्र, बाज बहादुर चंद या फिर जगत चंद। तो पुरुषोत्तम पंत या फिर एग्जाम में आए कि पुरुष पंत, जो कि ये पुरुषोत्तम पंत या पुरुष पंत है, ये पिथौरागढ़ का रहने वाला था, उसे मूल रूप से बात करें तो पुरुषोत्तम पंत ये रुद्रचंद्र का सेनापति था और रुद्रचंद्र के द्वारा भी इसे सम्मानित किया गया था। रुद्रचंद ये आपको बिल्कुल याद रखना है। रुद्रचंद जो कि अकबर का समकालीन था, पुरुष पंत इसका सेनापति था। और रुद्र जो पुरुष पंत है इसकी मृत्यु कब हो गई थी? ये जब ग्वालदम का युद्ध हुआ था जो कि पंद्रह सौ इक्यासी में हुआ था, ग्वालदम या बधाणगढ़ का युद्ध, तो पंद्रह सौ इक्यासी में इसमें ये मारा गया था। कौन? पुरुष पंत। तो पुरुष पंत एग्जाम में इस तरह से बना था कि पुरुष पंत को किस चंद शासक ने सम्मानित किया था या पुरस्कार दिया था, इस तरह से आया था एग्जाम में, तो रुद्रचंद हो जाएगा इसका सही उत्तर। बाकी डोटी अभियान, नायक जाति की उत्पत्ति भारती चंद के समय हुई थी, ये आपको बिल्कुल याद रखना है। बाज बहादुर चंद के बारे में भी बहुत कुछ है, अभी ज़्यादा तो नहीं बता पाऊंगा, लेकिन बाज बहादुर चंद ये जो शाहजहाँ के दरबार में गया था, ये आपको बिल्कुल याद रखना है, बाज बहादुर चंद इससे संबंधित। और बाकी जगत चंद है, जगत चंद के जगत चंद के बारे में जगत चंद के बारे में बात करें तो नौ लाख की आय होती थी इसके समय तराई क्षेत्र में, एक हज़ार गायें इसने दान की थी। और भी बहुत सारे फैक्ट हैं। तो बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, जौनसार में बाईथा क्या है? एक प्रकार का व्यंजन, विवाह रस्म, झाड़ फूक की झाड़ फूक की विधि या फिर एक प्रकार का वस्त्र। तो जौनसार में बाईथा क्या है, तो ये आपको बिल्कुल याद रखना है। एग्जामिनर भी ऐसा ही करता है, एक शब्द आपके सामने कुछ भी ए, कोई भी एक शब्द आपके सामने मिल सकता है कि ये क्या है वो क्या है, तो ये आपको बिल्कुल याद रखेंगे। जैसे कि पिछले एग्जाम में पूछा जा चुका है कि ये जैसे कोई भी देवता किसी भी जनजाति के, तो उनसे एग्जाम में प्रश्न पूछे जाते हैं, सिर्फ एक देवता, वो आपको बिल्कुल याद रखने होते हैं। तो जौनसार में बाईथा क्या है, तो ये हो जाएगी झाड़ फूक की एक विधि, ऑप्शन नंबर सी। क्योंकि बहुत लोगों ने इसका नाम नहीं सुना होगा, तो आप आपने सुन लिया है कि बाईथा क्या है, झाड़ फूक की विधि है जौनसार बाबर में, यह आपको बिल्कुल याद रखना है, जौनसारियों में ये होती है। और जौनसारी जनजाति उत्तराखंड का दूसरा सबसे बड़ा जनजातीय समुदाय है। पहले बात करें तो पहले नंबर पर थारू, दूसरे नंबर पर जौनसारी। अगर गढ़वाल की बात करें तो गढ़वाल में आ जाएगा जौनसारी सबसे बड़ा समुदाय है। बाकी जौनसारियों का जो महासू जौनसारियों का जो जागड़ा त्यौहार, जागड़ा त्यौहार वैसे होता है महासू देवता का, जो इनके देवता हैं वो आपको बिल्कुल याद रखना है। जागड़ा इनका त्यौहार होता है महासू देवता का, तो ये आपको बिल्कुल याद रखना है। तो बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है कि ये भी इम्पोर्ट एग्जाम में पूछा गया था, शैलेश मटियानी पुरस्कार की शुरुआत कब से हुई? दो हज़ार आठ, दो हज़ार नौ, दो हज़ार ग्यारह या फिर दो हज़ार बारह से। तो इसका सही उत्तर है शैलेश मटियानी पुरस्कार दो हज़ार नौ से इसकी शुरुआत हुई थी। इंपॉर्टेंट प्रश्न है, एग्जाम में आया था। और शैलेश मटियानी पुरस्कार किस क्षेत्र में दिया जाता है? तो ये शिक्षकों को दिया जाता है शिक्षा के क्षेत्र में, ये आपको बिल्कुल याद रखना है। शैलेश मटियानी का जन्म अल्मोड़ा के बाड़ेछीना में हुआ था उन्नीस सौ इकतीस में। तो बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अब दस क्वेश्चन आपके पूरे हो गए। अब आपके लिए वो क्वेश्चन है जो कि दोस्तों नायब तहसीलदार के एग्जाम में पूछे गए हैं और आप इन दस के दस क्वेश्चन देने में सफल रहेंगे। तो शुरू करते हैं। तो पहला प्रश्न है, अब दोस्तों बहुत से प्रश्न यहाँ से जो अभी आबकारी का एग्जाम में हुआ था उसमें लगभग दो तीन क्वेश्चन इसी एग्जाम से पूछे गए थे, अभी आप खुद देखेंगे। पहला प्रश्न है, मतलब आप कहते हैं कि क्वेश्चन कम हो रहे हैं, तो ग्यारह प्रश्न सुनिए और बीस में से आपको स्कोर बताना है। उत्तराखंड का प्रथम निर्जातीय समूह था, ये आपने देखा होगा आबकारी के एग्जाम में सीधे सीधे पहले एग्जाम एग्जाम में आया था और सीधे सीधे आबकारी के एग्जाम में भी अभी हाल ही में पूछ लिया गया। तो उत्तराखंड का प्रथम निर्जातीय समूह किसे माना जाता है? अब कुछ लोग कह रहे होंगे ऑप्शन, तो ऑप्शन सुनो, कौल, कोल, कुड़िंद, वनराजी या फिर हुण। तो इसी तरह से उस एग्जाम में पूछे गए थे। तो इसका सही उत्तर है कोल को कहा जाता है उत्तराखंड का प्रथम निर्जातीय समूह। तो बहुत से लोगों ने इसका उत्तर दिया। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। बारहवां प्रश्न है आपके लिए कि पवार शासकों की राजधानी कहाँ थी? पवार शासकों की आपको राजधानी बतानी है, पवार शासकों की राजधानी कहाँ थी? अब बहुत से लोगों को ऑप्शन चाहिए, ज़्यादा में तो ऑप्शन नहीं मिलेंगे, श्रीनगर, टिहरी, देवलगढ़ या फिर चांदपुर गढ़ी। तो जिन जिन लोगों ने ऑप्शन नंबर चांदपुर गढ़ी सोचा तो आपका बिल्कुल सही है। तो बहुत से लोगों के क्वेश्चन सही भी हो रहे होंगे। तो बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। तेरहवां प्रश्न है आपके मन में दोस्तों, सीधे क्वेश्चन बोलते ही आपके मन में उत्तर आने चाहिए। तेरहवां प्रश्न सुनिए, टिहरी रियासत का स्वतंत्र भारत में विलय कब हुआ? तो ये आपने कई बार पढ़ा है। तो उसमें उन्नीस सौ उनचास, उन्नीस सौ सैंतालीस, उन्नीस सौ इक्यावन इस तरह से ऑप्शन बने थे। तो उन्नीस सौ उनचास, अब आपको तो डेट भी पता है, मुझे पता है कि एक अगस्त उन्नीस सौ उनचास को टिहरी रियासत स्वतंत्र भारत में विलय हुआ था इसका, टिहरी रियासत का। तो ये भी एग्जाम में पूछा गया था। तो बढ़ते हैं दोस्तों अगले क्वेश्चन की तरफ। आपके मन में सीधे उत्तर आना चाहिए। अगला प्रश्न है, कुमाऊं विश्वविद्यालय की स्थापना कब हुई थी? तो ये भी आपने देखा होगा आबकारी के एग्जाम में अभी हाल ही में पूछा गया, कुमाऊं विश्वविद्यालय की स्थापना कब हुई थी। बाकी डेट नहीं आई थी, मंथ नहीं आया था, सीधे सन आया था कि उन्नीस सौ तिहत्तर में। बाकी नवंबर उन्नीस सौ तिहत्तर के समय कुमाऊं विश्वविद्यालय और गढ़वाल विश्वविद्यालय की स्थापना एक साथ हुई थी। पंद्रहवां प्रश्न है कि उत्तराखंड में आईआईएम कहाँ है? तो इस तरह से एग्जाम में बना था, आईआईएम कहाँ है, तो काशीपुर, देहरादून और इस तरह से ऑप्शन बने थे। तो आपको पता है कि ये काशीपुर में है। तो आप लोगों के अभी तक पंद्रह में से जो मौखिक रूप से पूछे हैं लगभग लगभग आपको आ रहे होंगे क्वेश्चन। सोलहवां प्रश्न है, बाकी दोस्तों ये आपको कमेंट बॉक्स में लिखना है जो कि अभी तक क्वेश्चन चल रहे हैं जो मौखिक रूप से होते हैं आपके लिए क्विज के रूप में, तो इनका जवाब आपको सभी को कमेंट बॉक्स में लिखना है। अगला प्रश्न है, सोलह प्रश्न है, हमारा राष्ट्रीय गीत वंदे मातरम किस पुस्तक से लिया गया है? अब आप कहेंगे कि बिल्कुल बच्चों वाला प्रश्न है, लेकिन आप देखिए कि नायब तहसीलदार के एग्जाम में पूछा गया है, नायब तहसीलदार एनटी के एग्जाम में। तो हमारा राष्ट्रीय गीत वंदे मातरम किस पुस्तक से लिया गया है? तो ये लिया गया है आनंद मठ से। आप लोगों ने भी इसका सही उत्तर दिया, तो आनंद मठ से। तो बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है सत्रहवां कि डॉक्टर अंबेडकर के अनुसार किस अनुच्छेद को भारतीय संविधान की आत्मा कहा जाता है? डॉक्टर भीमराव अंबेडकर के अनुसार ऑप्शन सुनिए, उनतीस, इकतीस, बत्तीस या फिर तीन सौ बावन। अब तीन सौ बावन आपको पता है कि राष्ट्रीय आपातकाल से संबंधित है, तो ये तो आपने वैसे हटा लिया। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा अनुच्छेद बत्तीस। तो आपने पढ़ा भी होगा, आपको लगभग लगभग सभी उत्तर लगभग लगभग आए हैं अभी तक। भीमराव अंबेडकर ने अनुच्छेद बत्तीस को भारतीय संविधान की आत्मा और हृदय कहा था, ये आपको बिल्कुल याद रखना है। अगला प्रश्न है अठारह प्रश्न, तुम्हारे लिए तुम्हारे लिए, अब तुम्हारे लिए, अब कई लोगों ने सुना ही नहीं होगा कि तुम्हारे लिए, आपके लिए नहीं, तुम्हारे लिए ये उपन्यास है और तुम्हारे लिए उपन्यास है, ये किसने लिखा है ये आपको बताना है। तुम्हारे लिए इसे लिखा है हिमांशु जोशी ने। हिमांशु जोशी, ये आपको बिल्कुल याद रखना है। या एग्जाम में बनेगा कि हिमांशु जोशी द्वारा लिखित या हिमांशु जोशी द्वारा रचित तुम्हारे लिए की विधा क्या है, किस विधा की रचना है, तो इस तरह से जो भी बने उपन्यास है तुम्हारे लिए उपन्यास हिमांशु जोशी, इतना आपको बिल्कुल याद रखना है। अगला क्वेश्चन है उन्नीसवां कि मार्स गैस है मीथेन, प्रोपेन, ब्यूटेन या एथेन। ऑप्शन मैंने आपको बता दिया मार्स गैस है, तो आपने सही उत्तर दिया मीथेन, मार्स गैस है मीथेन, ये भी एग्जाम में बना था प्रश्न। अगला प्रश्न है बीसवां प्रश्न और आज का आपका आखिरी प्रश्न, और इसके बाद आपको कमेंट बॉक्स में बताना है, वीडियो को लाइक जरूर करना है और शेयर करके भी जाना है, नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी करना है। अगला प्रश्न है आज का आपका बीसवां प्रश्न कि लोकसभा के प्रथम अध्यक्ष कौन थे। अब आप इसका, इस प्रश्न को सुनते ही खुश हो गए क्योंकि बिल्कुल आसान था आपके लिए। लोकसभा के प्रथम अध्यक्ष कौन थे, तो ये थे जी वी मावलंकर, यानी कि गणेश वासुदेव मावलंकर। तो ये थे फ्रेंड आज के क्वेश्चन। बाकी कल को हिंदी की वीडियो आएगी और अब अगर आपने अभी तक जो पुराने पाठ हैं अभी तक नहीं देखे हैं, लगभग लगभग चार सौ पचासी क्वेश्चन तक इसमें हो गए हैं। बाकी पुराने पार्ट आप डिस्क्रिप्शन में से लिंक से देख सकते हैं। अगर आप प्लेलिस्ट में जाना चाहेंगे तो वहाँ भी आप, वहाँ से आप आसानी से देख सकते हैं। तो मिलेंगे कल एक नई वीडियो के साथ। तो thank you friend, thank you so much.